समढ़ संग आज का जो हमारा गोल्डन नियम है वो सारे गोल्डन नियम का आधार है सारे गोल्डन नियम का आधार इसलिए क्योंकि समढ़ संग का जो नाम आज के समय है वो समढ़ से आरंब होता है पुराने समय में हम खाली इसको संग भोला करते थे पर अभी और भी संग बन गए हैं इसलिए अपनी जो खास पहचान रही है पुरानी जो हमारी राष्ट्यता है पुरानी उसके नाम पर समढ़ संग बोलते हैं तो जब संग ही समढ़ो का है तो इसका पहला गोल्डन नियम पहला सुनहरा नियम पहला अमर नियम केवल समढ़ है यानि की समढ़ के अत्रिक्त यहां और कोई नहीं हो सकता इसलिए समढ़ सब्द की जान समढ़ संग के लिए बहुत ज़्यादा महत्पून होती है अगर केवल समढ़ से हटाके और समढ़ के अलावा अगर किसी और के भी लियें से बुला जाता है तो फिर यह समढ़ संग नहीं रहेगा फिर यह मिक्स संग हो जाएगा इसलिए समण संग तबी तक ही exist करता है अस्तित्म में आता है जब तक इसमें केवल समण रहेंगे बहुत सारे जो विद्वान हैं बहुत बड़ी बड़ी डिगरियां लेकर जो बैठे हुए हैं जिनके आगे पीछे सरकारी पोश्ट सरकारी डिगरियां होती हैं जो बड़ी बड़ी यूनिवस्टियों में पढ़ाते हैं क्योंकि हमारे समण लोग काफी तादात में बहुत जाता तो नहीं कहेंगे पर जीरों से आरंभ हुए और फिर बड़े तो काफी संख्या में समण ह बहुत सारे पत्रकार बहुत सारे राइटर बहुत सारे लेखक बहुत सारे जो फिलोसफ़र अपने आपको गोशित करते हैं या जिनको सरकार गोशित करती है बहुत सारे बुद्धी जीवी बहुत सारे विचारक बहुत सारे चिंतक ये लोगों की जो पूरी जमात की जमा जिन किताबों का लेखक और राइटर कोई और रहा समण नहीं था यानि कि जितने हमारे चिंतक और जितने हमारे विचारक हैं वो वही बोलते रहे जो उन किताबों में किसी और ने लिख दिया इसलिए समण सब्द का परिचे या समण सब्द की जानकारी या समण क्या है या समण क्या हो सकता है या समण का अर्थ कितना गहरा है कितना उथला है या है भी या नहीं भी है इसको आज जब हम उनको बताते हैं या वो जब पहली बार सुनते हैं कोई समण संग भी है तो उनको समझ नहीं आता बहुत जादा अगर कहीं ध्यान लगाते हैं तो बस इतना ही समझ में आता है कि बुद्ध को महा सम्ण बोलते थे ये कोई बुद्ध से संबंदित लोगों का संग रहा होगा कोई धमिक, कोई धार्मिक संग रहा होगा या कोई छोटा मोटा संग्ठन है जिसने अपने नाम के साथ में संग लगाया है और उसका संग है क्योंकि आज के समय संग्ठन ने भी अपने नाम के साथ में संग लगाने आरहम कर दिये और संग्ठन सब तो दूर दूर तक है ही नहीं इसलिए सबसे पहले ये समझें जब किसी को समझाएं कि समण है क्या और समण का अर्थ क्या है समण सब्द पूरा का पूरा होता कैसा है अगर आप किसी को ये समझाने में काम्याब हो गए कि हम समण है गारब से कहो हम समण है गारब पाली भासा में बोलते हैं गारब का मतलब होता है सद्धा सद्धा का मतलब विश्वास के साथ कहो कि हम समण है या आवाज दो हम समण है या समणों का सबसे पुरातन जो संग है समण सब्द को अगर आप समझाने में कामयव होगे तो समण संग्र को लगबग पूरा आप उसे समझा दोगे बाकी उसके खून में है सिर्फ उसको याद दिलाना है कि वो समण है इसलिए ये जानकारी सभी के पास पूरी होनी चाहिए कि समण का अर्थ क्या है और समण कौन सा सब्द है पहले कहां था अब कहां है और कहां से कहां चल कर कहां आकर फिर दुबारे से हमको मिला है सम गण सम जो सब्द बना हुआ है पाली के अंदर सम का मतलब होता है बरावर वाले समता वाले और सम का एक अर्थ होता है शांती वाले सदभावना वाले अच्छे लोग तो सम दोनों में आता है और जो कोई ऐसा व्यक्ति होता है जो समानता वाला होता है उसको समक भी बोलते हैं पर अगर सम में गण लगा दें और दोनों सब्दों के मिला के बोलें तो सम गण हो जाता है और सम गण का ही शौट जो अर्थ है वो है समण और समणा समडी या सामने यह समण से बहुत सारे सब्द बनते हैं इसका मतलब जो सांति प्रिय लोग थे जो बरावरता में विस्वा रखने वाले लोग थे, उनका जो समु है, उनका जो पूरा गड़ है, गड़ माने लोगों का समु, उसको समड बोलते हैं, या एक व्यक्ति को समक को भी समड बोलते हैं, और जो महिला है उसको समडी बोलते हैं, इसका जिक्र बार बार मिलता है, समडा, समडो, समडी, बहुत आपको ये ढूंडोगे कि आप क्या हो या किसी सामने वाले व्यक्ति को जब आप समझाओगे और उससे पूछोगे कि आप ये बताइए कि आप क्या है तो थोड़ी देर के लिए तो वो चक्रा जाएगा पर जब उसे होस आएगा तो वो अपनी आइजेंटिटी अपनी हार से हैं या कहेगा कि हम मदरासी हैं या कहेगा कि हम इंजिनियर हैं हम डॉक्टर हैं या कहेगा कि हम किसान हैं मजदूर हैं या कहेगा कि हम ब्यापारी हैं या कहेगा कि हम किसी जातवात के नाम से जाने जाते हैं या कोई वर्ग वर्ग बताएगा या कोई गोत यह सारी चीचे वो बताएगा पर आप अगर उससे पूछेंगे कि आपने जो पहचान है आपकी जो राष्टेता है आपकी वो क्या है तो कहेगा कि हम भारती हैं पर भारत सब्द तो अभी आया है भारत सब्द कोई जादा पुराना सब्द नहीं है भारत से पहले उसकी रही नहीं है और समड़ों की राष्टेता रही है तो जो समड़ नहीं है वो तो बताएगा नहीं जानकर नहीं बताएगा उसे पता भी होगा क्योंकि उसकी तो है नहीं उसकी राष्टेता कहीं और की है पर जो यहां की रठ्टेता है यानि राष्टेता है उसको बताने के ल जन्पदों में से एक समू बना है, एक गण बना है, एक संग बना है, इसका नाम कैसे बताएगा? तो यहां के जो व्यक्ति की पहचान और जो रठ्यता, या राष्ट्यता या जो नेशनिडिटी रही है, वो समण रही है. ये समण सब्द की राष्ट्यता हम कैसे पुरूब क सकते हैं. हम इसलिए बता सकते हैं, क्योंकि जब तक हम यहां अकेले थे, यानि सारे के सारे लोग समण थे, तब हमको अपने आपको समण कहने की आवश्चक्ता नहीं थी. हलाकि हम कहते थे हमारी प्रक्टिस में था, पर जब तक कोई गैर समण ना हो, कोई समण ना हो, जो इंगलिस में हैं, उसको foreigner बोलते हैं, यानि foreign part, बाहर का बाहिया part बोलते हैं, बाहरिश सा बोलते हैं, पर हमारे यहां तो ऐसा सब्दी नहीं था, हमारे यहां देशी और विदेशी सब्द नहीं थे, देशी और विदेशी सब्द बाद में बने हैं, हमारे यहां कोई भी ऐसा सब्द नहीं है जो हम बाहर के व्यक्ति के लिए बोल सकें। पर बाहर के व्यक्ति को हम बोलते थे, वो सब्द छुपा दिये गए, वो इसलिए छुपा दिये गए कि अगर वो सब्द हमारी समझ में आ गए, तो ये किलियर हो जाता है कि समण लोग यहां के लोग हैं और जो बाहर से आने वाले लोग हैं वो समण नहीं है क्योंकि आप आज देखोगे पूरे भारत में तो एक प्रजाती मिलती है जिसको लोग ब्राहमन बोलते हैं बमन बोलते हैं, बमन बोलते हैं, वो पिर जाती आपको पूरे भारत में अलग अलग रूप रंग की मिलेगी, आप केरल में जाएंगे अलग रूप रंग की होगी, आप मदरास में जाएंगे तमिलाडों में जाएंगे अलग रूप रंग की होगी, आप अगर इधर जाएं जाएंगे तो अलग तरह की मिलेगी आप अगर मद्दे भारत में जाएंगे तो अलग तरह की मिलेगी आप राश्थन में जाएंगे तो अलग तरह की मिलेगी पर उन सबका एक नाम कौमन है जिसको पूरे भारत में पचलत है ब्रहमन है और वो अलग अलग रूप रंग के हो अलग-अलग लोग एक ही नाम से कैसे जानेगे जबकि हमारे पास वाटसेप नहीं था, जबकि हमारे पास में टेलीफून नहीं था, जबकि हमारे पास में टेलीग्राम नहीं था, जबकि हमारे पास में चट्थी नहीं थी, जबकि हमारे पास में भासा भी नहीं थी, हम बात की खाड़ी से आने वाले हैं जो यहां शक आए या हूण आए या यवन आए वो अलग भासा लेके आए उनके रूप रंग अलग थे जो मंगोल से आए उनकी भासा अलग थी उनके रूप रंग अलग थे जो चाइना की तरफ से आए उनके रूप रंग अलग थे वो अलग त और उन्होंने एक ही नाम दिया उन सबको पूरे भारत में तो एक ही सब्द प्रिचलित हुआ जो भी बहार से आया जो भारत में नहीं रहता था उसको उन्होंने वाहिय कहा वमन कहा वम कहा वम माने वैसे तो भम्मन माने तो घ्रना भी होती है वम्मन का जो अर्थ है वो घ्र नहीं है, हमने उनको उल्टे कहा, विप्रीद कहा, क्योंकि हमारे जैसे नहीं है, सम नहीं है, वम है, इसलिए वामपक्ष होता है, तो सम नहीं है, वम नहीं है, तो उनको हमने वमण कहा, तो वमण के नाम से ही जाने जाने चाहिए थे, पर भारत में उनको वमण की वज़े ब पर ये सब्द जैसे ही बताया जाता है कि समण का शर्मन कर दिया गया वो ऐसे ही सीसे की तरह पूरा का पूरा पिच्चर किलियर हो जाती है अब समझ में आ जाता है कि पाली में जो लोग समण थे उनको शर्मन कर दिया गया और जो लोग पाली के अंदर वमण थे भमण थे उनको ब्रहमण या बामण या बमण कहा गया यानि लोग यहीं हैं लोग कहीं गए नहीं सिर्फ उनके नाम बदले नाम बदल जाते तो भी कोई दिक्कत नहीं होती पर नाम के साथ साथ में उनकी जो पहचान का जो काम था वो भी बदल के उनको बताया गया और ये पॉसिबल तब हुआ जब लोग अपने ग्यान को अपनी संखती को अपने आचार वेवार को और अपनी कल्चर को भूल कर दूसरों की किताब और दूसरों के स्लोक और दूसरों के मंतर और दूसरों के नाटक दूसरों के मंचन और दूसरों के परचार में उलज गए अगर आप किसी गलत बात का लगाता लगाता परचार करते रहेंगे तो आप अपनी सही बात तो भूली जाएंगे उसकी गलत बात भी सही हो जाएगी ये प्रचार का एक तरीका होता है प्रचार का एक दम होता है प्रचार का असर होता है और वही हुआ कि समण सब्द तो भूले साथ ही साथ सर्मन सब्द की जो बुराईयां थी वो भी हमने माल लिया, उनसे हम अपनी बातें और अपनी गूड बातें और अपने जो पूरा भविस्य है, उसका फैंसला भी उनके हातों में हमने दे दिया, ये सिर्फ एक परचार करण, और जो बातें हम पुरानी भूल गे, उसके करण हुआ है, तो ये सिद्ध होता है, कि जो वमण ल लोग हैं, वो सारे के सारे लोग काम करने वाले लोग थे, वो सारे लोग पूरे देश में सारे काम किया करते थे, पर वो काम आज के समय हमको सरम करके छोटे बदाय जाते हैं, छोटे काम नहीं थे, सारे काम थे, जैसे जो फिलोसपी का काम था, यानि कि जो चिंतन और मनन क काम था इसके गुरू बुद्ध रहे हैं वो महास्रमन रहे हैं वो फुलोसफर्ण थे चिंतन थे मुनं थे साइक्लोजिस्ट थे उनको लगभग सारी के सारह ग्यान प्राप था वह दुनिया के अकेले विस्व गुरू रहे हैं जो पूरा पूरा ग्यान बताते थे तो यानि स्रम्राट लोग विस्व गुरू हैं जो सुदत जैसा हमारा ब्यापारी है जिसको अनात्पिंडक बोलते हैं वो दुनिया का 27% जीटीपी के साथ में बैल गाड़ियों में माल भर भर के जो भी यहां बनता था चाहें वो कपला था चाहें वो खेट का काम था चाहें फसल थी चाहें वो अन्हत था वो भेजा करता था और बहार से और सामन लेका आये करता था तो इसका maja प्यापारी समण लोग थे जो समराट असोग या चंदगुप्त मौरे ने जो पहली सेना बनाई सेना चंदगुप्त मौरे ने बनाई तो सेना में सामिल होने वाले लोग सारे सारे समण थे यानि कि सेना पती का चंदगुप्त मौर रहे और जो सेना थी सारी सारी समण लोगी थी तो हम व बड़े बड़े चमतकार किये, उस समय सरजरी भी की और उस समय मेडिकल के वो बाश्या भी थे, इसलिए जीवक का नाम अभी भी अमर है, और हमारी यूनिवेस्टिया रही, तक्षला के अंदर और नालन्दा के अंदर सारी सारी जो बाद में बनी और उनमें सारे पढ़ने वाले जो प्रोफेशर थे वो भी समढ थे और पढ़ने वाले भी समढ थे जो समराट असोक ने पहली वार अक्षर बनाए जिसको असोक लिपी बोलते हैं या असोक धम लिपी बोलते हैं और जो अक्षर बने जिनको देवनागरी लिपी बाद में बुला गया नाग लोगों दिया देव नागनी लिपी वो भी हमने बनाई और वो अक्षरों को पढ़ने वाले जो लोग थे वो पढ़ने वाले भी समढ़ी थे यानि लिखने वाले समढ़ थे पढ़ने वाले समढ़ थे जितने कसक थे जितने किसान थे वो सारे समढ़ थे यह पुरूब होता है इस बा के नीचे बैठे हुए हैं और उनके खेतों में एक हजार हल चल रहे हैं उनके पिता सबसे बड़े कसक थे उनके नाम भी किसान की जो फसल है उसके ओपर थे सुद्धोधन सुद्धोधन का मतलब है सुद्धोधन साफ चावल अमितोधन यानि जिसमें अमित हो अल्लिमिटेट चावल हो अमितोधन तो ये ओधन जो सब्द है वो फसल से समद्धित था तो सारे किसान थे और वो तो पूरे कविले का नाम भी साक के ही था साक के मतलब साक सबजी वाला तो हम फार्मर भी रहे हैं पूरे फार्मर पूरी लेंड भी हमारी रही है और लगबग हम सारी चीजों के जानकार ग्याता रहे हैं और सारे काम हम करते थे चाहे वो तीर कमान बनाने का काम हो चाहे शिकार करने का काम हो चाहे खेत में खेती करने का काम हो जो भी काम था वो सा सारे के सारे समण करते थे, तो समण उत्पन करते थे, उत्पत्ती करते थे, इसको पाली भासा में उत्पन करना या उत्पत्ती करने का मतलब होता है, जाती, जो बुद्ध ने बताया, जाती दुखा, जरा दुखा, मरनंग दुखा, ब्याधी दुखा, यानि बीमारी दुख मरना दुख है पैदा होना दुख है और उत्पन होना यानि जो पैदा होता है उत्पन होता है जाती दुख है तो कोई चीज अगर उत्पन होती है तो उसको बोलते है जाती इसलिए पेड़ पौधों की जाती होती है क्योंकि वो उत्पन होते हैं जितने जीव हैं उनकी जात करते थे उनकी पहचान बनती थी कि यह कसक है इसकी जाती क्या है कसकी यह उत्पादन करता है खेती का किसान का फसल का उत्पादन करता है तो इसकी जाती कसक है जो तीर कमान बना रहा है उसको कहते थे यह कारपेंटर है बड़े है इसकी जाती बड़े है जो राजा था उसकी जाती राजा जैसी थी और जो सेनापती था उसकी जाती सेनापती जैसी थी तो उत्पन करने वाले व्यक्ति को ही बोलते थे पर वमड की कोई जाती नहीं होती आज भी वमड की कोई जाती नहीं है क्योंकि वमड यहां का नहीं है वमड वही बोहता था जो दुझ माने पक्ष कोई काम नहीं था वो कोई काम जानते भी नहीं थे सिवाए एक काम के के वो याचक थे याचना करते थे मांगते थे और मांगकर खाते थे समणों के दरवाजे पर याचना करते थे समणों के दरवाजे से मांगते थे समण ही उनको खाना देते थे और याचक थे इसलिए आज भी वमणों की जाती नहीं होती क्योंकि वमण यहां के नहीं है और समणों की जाती यहां होती है क्योंकि जैसे ही समणों का संग टूटा उनके काम के आधार पर उनके गुट बनते गए और उनके टुकड़े होते गए पर वो जाती के नाम से जाने जाते हैं इसलिए वो व्य व्यक्ति जाती नहीं रखता, यानि उत्पन नहीं करता कुछ भी चीज, वह व्यक्ति मंगता है, या चख है, मांगने वाला है। आज के समय समय बदल गया है, वह अलग बात है, पर आज भी ये बात सच है, और ये बात पहले भी सच थी. तो समणों का जो इत्यास है वो सारा का सारा बाहर के लोगों ने लिखा है जो मैगस्तनीज की इंडिका है उसमें समण सब्द और समणों की व्यक्या उसमें लगाता राती रहती है जो बुद्ध का इत्यास है, जो जैनों का इत्यास है, जैन तो समण के नाम से क्योंगी, वो भी सारे समण रहे हैं, उसमें समण गंत भी हैं, समण चीजें हैं उसके अंदर, और वहां से बुद्धों को भी पता चला है, तो बुद्ध और जैन समण हुआ करते थे, सारे के सा है यह बंबन मिलता है बंबन माने घरना मिलता है यह जो सब्द बदल गया और समण से शिर्मन हो गया इसलिए इसको भूल गए बार बार हमारे महापुरसों ने खास्तों से बावसा वंबेट करने यह कैवार बताया है और बिल्कुल इस पश्ट बताया है कि यहां पर जो संसाधने उनके लिए जो लड़ाई होती है जगडा होता है वो संसाधनों की लड़ाई जगडा सिर्फ दो लोगों में होता है दो तरह के संकती में होता है एक ब्रहमर संकती और एक शिर्मन संसकती उन्होंने हिंदी का सब्द यानि की जो संसकाइट सब्द है शिर्मन अस ये जो हमारे सारे अधिकार गए हैं ये बच जाते ये इसलिए बच जाते क्योंकि समण हमारी ultimate पहचान है समण के बाद कोई सब्द नहीं है सिवाए राजा और सासक बनने के आप अगर अपनी पहचान को मूल निवासी बताते हैं तो मूल निवासी व्यक्टियों में आप उ उनके वरगी करण यानि जो जात का आज के समय अभ्यास होता है क्योंकि अब काम के ओपर जात का अभ्यास नहीं होता अब जात का अभ्यास छोटे बड़े का अधार पर होता है कि किसको छोटा करना है किसको बड़ा करना है जबकि ये सारा हवा में है तो जो अभ्यास यहा वो याता है कि बहुजन में हैं तो बहुजन वाला पूछ आए आप से कि अच्छा आपकी पहचान क्या है वो दरसल आपकी आज के समय जो जाती का अभ्यास है वो पूछना चायता है पर अगर आप समण कहते हो तो फिर सामने वाला व्यक्ति आपकी जाती नहीं पूछ सकता आपकी कोई और चीज नहीं सकता और आपको बताने की आवशकता भी नहीं है क्योंकि मूल निवासी का जो उल्टा सब्द है उसको बोलते हैं विदेशी और जो बहुजन का विलोम सब्द है उल्टा सब्द है उसको बोलते हैं अल्पजन पर समण का जो उल्टा सब्द है वो वमण है, तो समण जो लोग हैं, उनकी कोई आज के समय की जो जाती है वर्गी करने, वो पहले नहीं हुआ करती थी, काम आधारित उनकी पहचान थी, पर उनकी राष्टे पहचान समण थी, काम कोई भी करे, पर उसको समण ही बोला करते थे, पुरानी समय में, पुरानी ड वम्रों ने यहां वर्गी करण बनाए उन्होंने जात नहीं बनाई क्योंकि जात नहीं बना सकते हो क्योंकि वो कोई काम नहीं करते थे कोई उत्पादन नहीं करते थे जात उसी की होती है जिसका उत्पादन होता है तो उन्होंने यहां की महिलाएं इस्तमाल की, क्योंकि महिलाएं लेके नहीं आए, तो यहां की महिलाएं इस्तमाल करने के बाद, उन्होंने जो अपना वर्गी करन किया, वो एक पाइदान और उंचा किया, उन्होंने अपने आपको उसी हिसाब से वमन बताया, जो हम बताते थी और वो लोग तो उनके समणों में मिक्स लोग पैदा होने लगे तो वर्गी करण तीन हो गए रंग के आदार पर क्योंकि वर्ग का मतलब जो वन उन्हों ने लिखा वन का मतलब होता है रंग़न यानि के सफेद और सफेद को हम लोग बोलते थे अवन यानी बिना रंग का उनको अवन बोला करते थे और हम अपने आपको समण जितने भी थे वो समण बोला करते थे यानि के सुनहरे रंका, निज रंका, काले रंका, डार्क रंका, हिरन जैसे रंका, गोल्ड तो बाद में आया, गोल्ड जैसे रंका, या सूरज के ढलते हुए जैसे रंका, या सूरज के उकते हुए जैसे रंका, या फसल के पकने जैसे रंका, हम इसको बुला करते थे, और इन रंगों से सवण से यानी हम सवण और वो अवण से जो मिलके बना इसको बोला संकरवण यानी मिक्स रंग ये तीन बंड हुआ करते थे पर उन्होंने जो बाद में एक वर्गिकराण और किया differentiate करने के लिए अपने लिए तो उन्होंने जो छत والे लोग होते थे या जो खेतिय वाले लोग होते थे उनको खेतिय और छत्रिय आगर केना सुरूर किया या खेत वाला खेतिया को छेत्रीयवी एक अलग से बना। पर जातिया नहीं बनी। इसलिये कोई विद्वान अगर बहस करना चाहे और कोई हमारा जो समण है वो बहस में हिसा लेन लेना चाहे बेसक उसको कुछ पता नहीं है, कोई चिंता की बात नहीं है, बेसक उसने कुछ नहीं पढ़ा, कोई घवरानी की बात नहीं है सामने वाले से प्रसंद करना चाहिए कि आप हमें ये बताओ कि आपकी आइडेंटिटी क्या है आपकी राष्टेता क्या है आपकी पहचान क्या है वो ये छोटी मोटी पहचान बताएगा या तो भारती है या कोई काष्ट या कोई वर्ग या कुछ प्रोफिसन मगरा बताएगा पर वो ये नहीं बता सकता कि बुद्ध से पहले हमारी पचान क्या थी बुद्ध के समय हमारी पचान क्या थी असोक के समय हमारी पचान क्या थी असोक के समय हम क्या बोले जाते थे पर अगर आप उसे याद दिलाओगे कि शिर्मन बोला जाता था तो हो कहाँ शिर्मन हमारी जो संसकती थी सिर्मन थी क्योंकि यही पढ़ा है उसने वो स्रमन के लिए एकदम राजी हो जाएगा और स्रमन संकती यानि स्रमन संसकती और वमन यानि ब्रहमन संसकती के लिए एकदम एगरी हो जाएगा क्योंकि उसको यह पढ़ा है उसने पढ़ा है तब आप उसको आसानी से समझा सकते हो कि जो सर्मन सब्द है पाली में औरिजनल यही समन है और जो ब्रहमन सब्द है वही पाली में औरिजनल वमन सब्द है वम सब्द है वो यहां का नहीं है यही कारण है कि पूरे भारत में ब्रहमन वमन के नाम से इखटे हो गए जिनकी संक्या बहुत थोड़ी है उनको यह डर था कि इन लोगों को अपनी पहचान अगर पता चल गई तो हम फिर अलपजन हो जाएंगे हमें इनकी गुलामी सेहनी पढ़ेगी हमें इनका जो रूल है मानना पड़ेगा इनकी आगया माननी पड़ेगी और हजारों सला तक उन्होंने आगया माननी भी है क्योंकि याचक तो हमें याद ना जाये हमारा समड सब्ध हमें याद ना जाये इसलिए हम को उन्होंने mostly जो हमारी उत्पत्थी के नाम थे जाति के नाम थे उस से ही इंगित किया रोसी में उनको उलजा के रखा और वो उलज़कर टुकड़ों में ठूट गए एक अगर कहीं वमण होता है तो उसके पास अगर दस जार आदमी आसपास रहते हैं तो वो सारे के सारे समण होते हैं पर टुकडों में टूटे हैं उनको पता नहीं है कि वो समण हैं इसलिए दिक्कत है इसलिए अगर आप किसी को ये बताते हैं कि आप समण हैं तो समण के लावा कुछ और बताने के आउशकता नहीं है अगर आप समण हैं और समण के बाद भी आप ये कहते हैं हमारी तो जात ये, हमारा तो गोत रिये, हमारा तो वर ये, हमारा तो छेत रिये तो फिर आप समण नहीं है फिर आप उनके जाल में उलजे हुए वो पक्षी है जिसकी जान बचने वाली नहीं है यह सिस्टम है और अगर आपने सिर्फ यही कहा अपने घर के दरवाजे पर यह लिख दिया कि गारब से कहो गारब भी कह सकते हैं पाली का सब्द गारब है गा से कहता हूं मैं समण हूं अपनी गाड़ी पर लिखवाते हैं गारब से कहता हूं मैं समण हूं आप यह कहते हैं आवाज दो हम समण हैं आप कहते हैं कि हमारा संग समण संग आप कहते हैं कि मेरी मूल पैचान समण है मैं पैदा ऐसी जनमजास समण हूं फिर आपको किसी सार मतकार में कभी यकीन किया हो ना किया हो पर आप कर सकते हैं कि ये सब तो जैसे जैसे आगे बढ़े गा वैसे वैसे आपके मुक्तिके जितने धरवाजे बंद किए हैं वो एक ठोकर में खुलते चले जाएंगे सिर्फ एक सबसे चाहे आपके पास सिक्षा हो या ना हो चाहे आपके पास ग्यान हो या ना हो चाहे आपके पास पैसा हो या ना हो चाहे आपके पास अच्छा सरीर हो या ना हो चाहे आपके पास मकान हो या ना हो चाहे आप बेसक टुकड़ों में टूटे हुए हैं चाहे बेसक आपका कहीं सब कुछ जा चुका है पर एक सब्द के जाने से ये सारी चीज़े गई और उस सब्द के आने से ये सारी चीज़े आ जाएंगे ये चमतकार दुनिया में होते रहते हैं दुनिया में जिन लोगों ने में कामिया भी पाई है वो कोई ना कोई जूटा सच्चा सब्द पकड़ लेते हैं और जूटे सच्चे सब्द का इतना प्रचार करते हैं लोगों को लगता है कि जो सब्द दिया है वही सच है और यहां तो सच्चा सब्द है यहां तो हमारे पुर्खों का और हमारे महासरमणों का और हमारे बुद्ध से भी पहले जो हमारा संग था उसका सब्द है हमारा मूल है इसको पाली में चेक कर सकते हैं इसको मेगस्थनिस की किताब में चेक कर सकते हैं इसको आप बुद्ध के त्रिपी टक में चेक कर सकते हैं और अगर चेक ना भी करना चाहें तो सर्मन का समण होता है यह आपको हर एक डिक्ष्णारी में मिल जाएगा तो ये जो हम कहते हैं बारवार के केवल समण केवल समणा मिश्लिय कहते हैं क्योंकि हम कोई राजनितिक मंच नहीं है दिखे, राजनितिक के अंदर तो आपको हर एक आदमी का हाद जोड़ना पड़ेगा राजनिति की जो आइडेलोजी होती है यह विचारधारा होती है, सिर्फ एक होती है, एनिहाओ हर हलत में जीतना, साम, दाम, दंड, बेच, छल, कपट, युद्ध होता है, जीतना होता है, पर संग राजनीती से बहुत बड़ा होता है, क्योंकि संग में हार जीत नहीं होती, संग में सिर्फ जीत जीत होती है, संग म अमेंसा इस नहीं जीतता है क्योंकि संग में एक विचारधारा होती है, विप्रीत विचारधारा का हमाँ जिक्री नहीं होता, संग में सारी लोग एक ही मत के होते हैं, संग एक शक्ति के रूप में होता है, संग एक ऐसे होता है जैसे जो शेरों का जुंड है, या एक आके संगों को चेक कर सकते हैं पर मंत्र सिर्फ एक है कि आपको अपने सब्द को अपने सद्द को अपने वर्ड को अपने समण को दिन राद दिन राद सीने पर लिखना है टी-शर्ट पर लिखना है माथे पर लिखना है सरीर पर गुदवाना है अपने बच्चों की किताब लिखना है, किताब समण की खेती है, कौपी जिसमें लिखा हो समण है, वो करना है, गरब से कहना है हम समण है, हम समण के अतरिक्त कुछ और है नहीं, पुराने हम समण है, हमारा जो रुत्वा है, हमारी जो सान है, हमारा जो उचा मत्था है, वो समण होने का है, ये गरब, ये केवल समण यहां पहला हमारा सिध्धान्त है सिध्धान्त और हमारा गोल्डन नियम है क्योंकि इसमें समण के अलावा किसी और की एंट्री नहीं हो सकती संगों के अंदर एकी विचार के लोग आते हैं, एकी तरह के लोग आते हैं, संग के अंदर दूसरे विचार के लोग या दूसरे तरह के लोग कभी नहीं आते आप किसी भी संग को चेक कर सकते हैं संग अपने लोगों के वैलफेर के लिए बनता है इसलिए केबल समड का मतलब है कि सिर्फ समड के वैलफेर समड के सुख के लिए ही ये काम करता है इसलिए समढ़ और केबल समढ़ हमारा सबसे पहला जो गुर्डन नियम है हम उसी के उपर सारा का सारा बेस होके चलते है कोई लिबरल आदमी आ सकता है कोई बहुत ज़्यादा ग्यानी आ सकता है वो कहेगा कि नहीं ये तो आप भेदबाब कर रहे हैं तो इसको समझाना चाहिए कि भाई हम चुनाव नहीं लड़ रहे है हमारी चुनाव की अडिलोज नहीं है अगर कोई समढ़ संगी चुनाव लडने जाता है तो जा सकता है उसके बाद के नियम है जब आएंगे पर वहाँ वो जाके वमनों के हाँ जोड़े वमनों का खुश करे उनकी बोट ले अपने हिस्से में उनको करे वो उसका धर्म है वो उसका धम है वो उसका राइट है वो करे पर संग अपने ही लोगों के पास जाता है और संग में अपने ही लोग आ सकते हैं ये उसका धम है ये संग का नियम है इसलिए हम कोई बेहदवाब या कटरता नहीं कर रहे हैं आप दुनिया के किसी भी संग को उठागे देखेंगे यह संग का बेसिक नियम है कि संग एक ही तरह के लोगों का बनता है और जिन के लिए बनता है उन्हीं के लिए काम करता है उन्हीं के सुख के लिए काम करता है और संग कभी खाली हात नहीं आते इसलिए जो समड संग जो समड सब्द है और केवल समड है वो बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है इसको आप लगाता लगाता लोगों से इसकी व्याख्या करें इसका जिक्र करें इसको लिखें इसको वीडियो बनाएं वीडियो सुनें वीडियो करें समड़ की कैई सारी वीडियो हमारे पास हैं उनको देखें और इस गोल्डन नियम का लगाता लगाता अभ्यास करके इसका जिक्र करें और लोगों को बताएं मेरे अगर इस किसी वक्तव में अगर कोई तूटी हुई है कोई गलती हुई है तो संग मुझे माफ करे संग मुझे माफ करे संग मुझे माफ माफ करे संग नमामी संग नमामी संग नमामी